गुड आप्टर नून स्टुडेंट आज में चैप्टर थ्री का कुश्चन नुबर टू का एक लास पार्ट बच रहा है वह करेंगे अपला सम्कुश्चन नुबर 3 करेंगे तो स्टार्ट करते हैं कुश्चन नुबर 2 का 4 पार्ट, एक पार्ट और बज़ रहां 5 पार्ट वह करते हैं आपको कुश्चन नुबर 3 करेंगे तो सबसे करेंगे इसका फीकर ट्रॉप करते हैं करते हैं अब इस कुश्चन में हमें और यह क्या है यह क्या है परलेलों ग्राउंग के दिन है तो अब्यस है कि यह दोनों के अपोजिट अंगल है तो यह इक्वल होजा अगा 120 त्यूंकि अपोजिट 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 अंगल ग्राउंग इक्वल इन पैरलेलों तो आपको सबसे पहले आपको फीडर बनाना होता है जब भी आप कोई पॉइंट डालते हो तो उसके रीजल देनी होते हैं क्यों डालना है तो यहां पर हमने लिखा एंगल य इक्वल 120 तो क्यों लिखा है क्योंकि अपोजिट अंगल में इक्वल होते हैं अब देखो अगर ह इन ट्राइंगल क्योंकि इस ट्राइंगल दा कोई नाम नहीं है तो इसमें 40 डिग्री पलस य पलस एक्स इक्वल में 180 डिग्री तो 40 डिग्री वाई की वैलू आ गई है 120 डिग्री तो एक्स की वैलू हम निकाल करें ठीके और यहां पर हमने 180 डिग्री क्योंकि यह अंगर सम प्रपड़्टी है तो एक्स की वैलू हो जाएगी 180 डिग्री और इनको पलस किया तो 152 डिग्री मोई जरा के माइनस हो जाएगा तो यह आ गया 20 डिग्री तो एक्स की वैलू आ गई 20 डिग्री अब इको जो एक्स है बनी जेट होगा अंगल एक्स इक्वल अंगल जेट होगा क्यों होगा क्योंकि यह अल्टर्नीट इंटिरियर अंगल तो आंगल एक्स और एक्स इतना है 20 डिग्री इस तरह से हमने अंगल एक्स वारी ज़र हमने निकाल दिया है तो अब क्वेश्चन नूमर 3 काई दिए क्वेश्चन नूमर 3 कि क्वेश्चन नूमर 3 में हमें फीगर ड्रॉ करके नहीं दिया है हमसे सिंप्ली एक पूछा जाया कि क्या एक क्वार्ट्र लेटर पार्लोग्राम हो सकता है अगर उसमें कंडिशन दिया है कि आंगल डी परस आंगल भी यह अगर इनका सब और इनका सब्सक्राइब यह को सकता है तो यह हो भी सकता है और नहीं को सकता है तिकि मेबी और कि नॉड क्योंकि कंडिशन की हम पी है कि एंगल डी ऑक्वागल दी होहा तभी यहां पैर्लो ग्राम हो सकता है तो यहां एक पैर्यआलोग्राम नाल तो यह इसका फ़र लख पार है अब इसमें सेकंड पार्ट में दिया हुए कि एडी इक्वल डीशी यह एट सेंटीमेटर है अब फिर जो दूसरा है वो है एडी इक्वल बीशी इमें एडी फोर सेंटीमेटर है और बीशी अब देखो अगर हम इस फिगर ड्रॉख करते हैं तो देखो एडी और अदी सिग्याओ यानि कि यह आपोजीव शाय। यह है है वह इसके एक्कोल है ठीकिर लेकिन इडी यह होगा है था था पोर सेंटीमेटर प्रेंड आइडी यह वो है प्वोर सेंटीमेटर एडी जो है वो है फोर सेंटिमेटर लेकिन बीची जो हो क्या है फोर पॉर सेंटिमेटर इसमें भी लिखिंगे इस यह फिल्याट्री है कि यह एक पैलेलोग्राम नहीं है इस नॉट आप पैलेलोग्राम क्यों लिखो भी काऊओ और नॉट यह साइड एक पैलेलोग्राम नहीं है अब थर्ड पार्ड थर्ड पार्ड में दे रहा है कि एंगल ए जो है वो सभेटी रिद्री और एंगल सी जो है वो है श्क्स्टी फाइव अब देखो एंगल एंगल और इसके यह एक रिखोंड इसके इकल ननी यह तो आपली को फिर एंगल एंगल नॉट इक्कोल एंगल दोंगल इंगल सी फ्रेंज इलीशन इविए अब्स इसमेंग आइए नॉट पर रिखें तो दो कंडिशन के सकता है या यह प्रॉपर नहीं गया थे अब कुश्यों नुमर 4 ने कह रहा है है कि रहा है कि रहा है ज रहा है कि अब रांट लॉब जो ड्रम को था रहा है अब यह ख़़र है कि है कि आज ऐह ने लेकिन मालो इसका यह एंगल जो है वो दियावा है 65 और यह दियावा है अब देखों इसमें दो अपर इसके आपस में लेकिन यह वाला इसके क्या इक्वाल नहीं है तो यह एक परनोग्राम नहीं होगा ठीक है क्या है पहली कंदिशन यह होती है कि इसके अपॉलिट यह यह जो यह जाए जाए इसलिए यह जाए यह जाए जाए घ्रीक्राम नहीं हो सकता है इस तरह से क्यांपड देखे बताना था इस तो कुष्चन नमर्र फूर हो गया आगे के जो कुष्चन बच रहें ख़ले वीडियों करेंगे आख के लिए इतना भी थाइंक ही जाए कर दो कर दो और दो और दो जाग कर दो आगा में या दो कर दो आगा है